नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel MP exam news में। आज की इस वीडियो में हम 7 नवंबर 2021 के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर के बारे में चर्चा करेंगे, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और अगर आपको मध्यप्रदेश करेंट अफेयर की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा ये टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसमें अभी तक की सभी पीडीएफ उपलब्ध है, आप वहां से इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए जान लेते हैं कल के प्रश्न का उत्तर। हमारा प्रश्न था, मध्य प्रदेश में तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, बालाघाट जिले में। मध्य प्रदेश में तालाबों से सर्वाधिक सिंचाई बालाघाट जिले में होती है और नलकूपों से सर्वाधिक सिंचाई इंदौर जिले में और कुओं के माध्यम से सर्वाधिक सिंचाई मंदसौर जिले में होती है। और मध्य प्रदेश में न्यूनतम सिंचित जिला डिंडोरी है। चलिए जान लेते हैं आज के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर के बारे में। हमारा पहला प्रश्न है, देश में सर्वाधिक तेंदुए मध्य प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व में हैं? तो इसका सही उत्तर है option number A, Panna tiger reserve में। मध्य प्रदेश के पन्ना टाइगर रिजर्व में देश में सबसे अधिक तेंदुए पाए गए हैं और दूसरे नंबर पर राजस्थान का सरिस्का टाइगर रिजर्व है। मध्य प्रदेश में पन्ना टाइगर रिजर्व के बाद सबसे अधिक तेंदुए कान्हा टाइगर रिजर्व में है और देश में सर्वाधिक तेंदुए मध्य प्रदेश राज्य में पाए जाते हैं और इनकी संख्या 3421 है। और देश में सर्वाधिक बाघ भी मध्य प्रदेश राज्य में ही पाए जाते हैं। ये आप देख सकते हैं कि इस पर आर्टिकल है, देश में सर्वाधिक तेंदुए पन्ना टाइगर रिजर्व में और आंकड़ा 400 के पार। तो ये जो 2018 में सर्वे हुआ था इसके अनुसार 350 तेंदुए गिने गए थे, लेकिन अगर बात करें इसके ढाई साल बाद की यानी कि वर्तमान की, तो इनकी संख्या 400 के पार पहुंच गई है। और इसमें मध्य प्रदेश का पहला स्थान है और दूसरे पर है राजस्थान। और जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में भी पन्ना टाइगर रिजर्व में सबसे अधिक तेंदुए हैं, उसके बाद कान्हा में है, फिर पेंच में है, फिर बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान, फिर सतपुड़ा और संजय डुबरी में भी इक्यानवे तेंदुए पाए गए हैं। यह हमारा अगला प्रश्न है कि अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय में हिंदी भाषा प्रयोगशाला लैंग्वेज लैब स्थापित की जाएगी, यह विश्वविद्यालय किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, भोपाल जिले में। हिंदी की बेहतर समझ पैदा करने, सही उच्चारण और वाक्य विन्यास आदि सिखाने के लिए अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय में हिंदी भाषा प्रयोगशाला लैंग्वेज लैब स्थापित की, की जाएगी और यह इस प्रकार की प्रदेश की पहली लैब होगी। और अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी विश्वविद्यालय यह राजधानी भोपाल में स्थित है। 19 दिसंबर 2011 को इसकी स्थापना की गई थी।
या आप देख सकते हैं इस पर आर्टिकल है कि हिंदी विश्वविद्यालय में बनेगी भाषा प्रयोगशाला, सही उच्चारण और बारीकियां सिखाएंगे। हमारा अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले की कुमारी मधुबाला को रानी दुर्गावती पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है? तो ये है मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले की। शासकीय उत्कृष्ट हायर सेकेंडरी स्कूल मंदसौर की कक्षा बारहवीं की छात्रा कुमारी मधुबाला को रानी दुर्गावती पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। और रानी दुर्गावती की समाधि और संग्रहालय जबलपुर जिले में स्थित है। जबलपुर में ही इनका दुर्ग भी स्थित है, रानी दुर्गावती दुर्ग भी जबलपुर में ही स्थित है। आप देख सकते हैं इस पर कलेक्टर मंदसौर ने ट्वीट किया है कि शासकीय उत्कृष्ट हायर सेकेंडरी की मंदसौर की छात्रा कुमारी मधुबाला को रानी दुर्गावती पुरस्कार 2021 दिया गया है और कलेक्टर श्री गोपन, गौतम सिंह ने इन्हें बधाई भी दी है। और मध्य प्रदेश के स्कूल शिक्षा मंत्री हैं श्री इंदर सिंह परमार और मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री हैं डॉक्टर मोहन यादव। हमारा अगला प्रश्न है, राज्य सरकार द्वारा आवासीय घरों पर सौर ऊर्जा के लिए कितनी सब्सिडी दी जा रही है? तो इसका सही उत्तर होगा उपरोक्त दोनों, 20% और 40%। कैसे, चलिए मैं समझाता हूं। मध्य प्रदेश राज्य सरकार द्वारा आवासीय घरों के लिए सौर ऊर्जा पर 1 किलोवाट से 3 किलोवाट क्षमता के सोलर पैनल पर 40% सब्सिडी एवं 3 से लेकर 10 किलोवाट क्षमता के सोलर पैनल पर 20% सब्सिडी दी जा रही है। और राज्य सरकार द्वारा हाल ही में घोषणा की गई है कि किसान अब 2 मेगावाट तक का सोलर प्लांट लगा सकते हैं और इससे जितनी बिजली उत्पन्न होगी, किसान जो जितनी इस्तेमाल करेंगे उसे छोड़कर बाकी बची हुई बिजली सरकार तीन रुपये पाँच पैसे प्रति यूनिट की दर से भी खरीद लेगी। ये भी उसमें प्रावधान किया गया है। ये आप देख सकते हैं इस पर आर्टिकल है कि आवासीय घरों के लिए सौर ऊर्जा पर मिलेगी सब्सिडी, एक, एक किलो से 3 किलो वाट के लिए 40 और 3 किलो से 10 वाट के लिए 20% सब्सिडी दी जा रही है। हमारा अगला प्रश्न है कि इंजन मेंटेनेंस में रतलाम डीजल शेड किस नंबर पर है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, पहले नंबर पर। इंजन मेंटेनेंस में रतलाम डीजल शेड पहले नंबर पर है। रेलवे के डीजल इंजन सुधारने वाले रतलाम डीजल शेड ने इलेक्ट्रिक इंजन की पूरी तरह रिपेयरिंग करके इस उपलब्धि को हासिल किया है। आप देख सकते हैं इस पर नई दुनिया का आर्टिकल है कि डीजल लोकोमोटिव मेंटेनेंस को लेकर पूरे पश्चिमी मध्य रेलवे में रतलाम डीजल शेड ने प्रथम स्थान बनाया है।
अब हम करेंगे मध्यप्रदेश करेंट अफेयर के कल के प्रश्नों का रिवीजन। हमारा पहला प्रश्न है, देश का सबसे बड़ा ग्रेड सेपरेटर मध्यप्रदेश के किस जिले में बनाया जा रहा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, कटनी जिले में। अगला प्रश्न है, खिलौना खिलौना महोत्सव मध्यप्रदेश के किस जिले में आयोजित किया जा रहा है? तो ये किया जा रहा है सीहोर जिले के बुदनी में। अगला है, मध्यप्रदेश के हॉकी खिलाड़ी विवेक सागर को किस अवार्ड से नवाजा जाएगा? तो इन्हें नवाजा जाएगा अर्जुन अवार्ड से। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री आवास योजना के शहरी शहरी योजना के क्रियान्वयन में मध्यप्रदेश का देश में कौन सा स्थान है? तो इसमें मध्यप्रदेश का स्थान है दूसरा। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री आवास योजना के ग्रामीण में मध्यप्रदेश का कौन सा स्थान है? तो इसमें भी मध्यप्रदेश का दूसरा स्थान है। यह हमारा आज का प्रश्न है, इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर दें कि निमाड़ का पेरिस मध्यप्रदेश के किस जिले को कहा जाता है? बड़वानी को, सिवनी को, सागर को या उज्जैन को? इसे आप जरूर अटेम्प्ट करें और इसका उत्तर जो भी आपको पता हो वो कमेंट में जरूर दिया करें। गलत होता है, सही होता है, कोई बात नहीं, इसका उत्तर सही उत्तर आपको अगली वीडियो में मिल ही जाता है। और ये था हमारा आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर। आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।